next question 2015 का सवाल है question says the refracting angle of a prism is A and refractive index of the material of the prism is cot A by 2 सवाल है angle of minimum deviation क्या होगा चार option अपने को दे रखे हैं यह सवाल आसान है पर at the same time इसमें mathematical और trigonometrical manipulation थोड़े से चाहिए कई किताबों में जबरस्ती इसका answer निकाला हूँ मैं आपको इसको करने का प्रॉपर तरीका सिखाता हूं सुने यह formula आपने को पता है कि यहां पर हम लिख सकते हैं refractive index mu उसको हम लिख सकते हैं this will be equal to sin of a plus deviation minimum divided by 2 divided by sin of a by 2 यह relation अपना होता है इसको हम directly यहां पर यूज कर सकते हैं अपने को यहां जो mu है उसकी value दे रखिए this is equal to sin of इसको दे रखा है sorry cot a by 2 तो यह हो गया आपका cot a by 2 नौ इन दोने equations को अगर हम equate करें यहां पर देखें तो cot को हम लिख सकते हैं cos a by 2 divided by sin a by 2 तो यह हो जाएगा cos a by 2 divided by sin of a by 2 will be equal to sin of a plus deviation minimum divided by 2 divided by sin of a by 2 now sin of a by 2 sin of a by 2 हम यहां पर cancel कर सकते हैं so अपनी equation आ गई cos of a by 2 will be equal to sin of a plus deviation minimum divided by 2 इसकी value हमें division minimum की value हमें बतानी है a के terms में क्या होगी नौ यहां पर आप जो cos a by 2 है उसको दो तरीके से लिख सकते हैं again इसको अगर हम वो करने लगे sin a by 2 को हम expand करने लगे exam hall में कैसे करना है यह तरीका बताता हूं इसको अगर हम expand करने लगे हमें होता है sin a plus b क्या होता है sin a cos b cos a sin b उससे अगर हम इसको expand करने लगे तो फर्ज जाएंगे उत्ती बढ़िया trigonometry की जरूरत यहां पर है नहीं तो इसको अगर हम यहां लिख दें या इसको लिखने के दो तरीके हो सकते है इसको पहला तरीका ही हो सकता है cos a by 2 को आपने लिखा sin of theta प्लस आप इसको लिखते हैं चलो मैं इसको यहां करके बताता हूं cos theta जो भी कोई cos theta है उसको आप लिख सकते हैं दो तरीके से उससे आप लिख सकते हैं sin of 90 minus theta या फिर उसको आप लिख सकते हैं sin of 90 plus theta अब यहां पर अपने को दोनों से करके जुगार लगा के देखना पड़ेगा कि दोनों से किससे जो चार option दिए हुए उन में से कोई एक option आ रहा है और को इसका तरीका नहीं है करने का तो इसको अगर हमने पहले यह वाला लिखा सो यह बन जाएगा sin of 90 minus a by 2 will be equal to sin of इसको एंसे लिख लेते हैं a by 2 plus delta minimum by 2 तो इसका मतलब यह है कि यह और यह दोनों बराबर हो गए विच इंप्लाइज 90 minus a by 2 will be equal to a by 2 plus delta minimum by 2 दोनों तरफ अगर हम 2 से multiply करते हैं a by 2 इस तरफ ले आए तो अपना जो है implies delta minimum की जो value है जो हमें चाहिए 2 से multiply करके यह हो जाएगा 180 और इसे दला के minus a by 2 और minus a by 2 आपका a बन जाएगा 2 से multiply करके minus 2 है तो एक तो यह value हा गई and clearly this is option number d so based on this हम कह सकते हैं कि d might be the right answer अब एक काम करते हैं इसको और use करके देखते हैं इसको जब हम use करेंगे यहापर second position है जिसको हम यहाँ पर कह रहे हैं cos a by 2 को हमने लिखा sin of 90 plus a by 2 will be equal to sin of a by 2 plus delta minimum by 2 तो दो एंगल का sin बराबर है तो दोनों एंगल बराबर होएंगे हम यह कह सकते हैं तो इसको अगर हम expand करें तो यह बन जाएगा आपका यह बन गया आपका 90 plus a by 2 will be equal to a by 2 plus delta minimum दोनों तरफ डिल्टा minimum by 2 तो अगर आम इन दोनों को वो करें a by 2 a by 2 cancel हो जाएगा 2 से multiply करें तो आपका division minimum जो है वो आ गया 180 degree है आपका देखेंगे तो division आपका 180 degree हो नहीं सकता minimum division 180 तो यह वाला option साही नहीं होगा anyway चार option में दे नहीं रखा है आले सो बेज जॉन दे सम क्याए सकते हैं कि option number d 180 minus 2a would be the right answer